हेलो दोस्तों नमस्कार, गुड मॉर्निंग, राधे राधे, जय श्री कृष्णा मेरे प्यारे दोस्तों। और दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे और बहुत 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 मस्त होंगे। मेरे न्यू ब्लॉग में एक बार आप सबका फिर से स्वागत है। तो हो चुकी है एक नए ब्लॉग की शुरुआत और ये वीडियो जहाँ पे कल एंड करी थी ना तो वहाँ से स्टार्ट कर दी थी वीडियो, यानी कि शाम के चार और बजे से स्टार्ट कर दी थी। और देखिए शाम को भी उतना ही काम रहता। शाम का वीडियो मैं मेरे ख्याल से बहुत दिन के बाद में बना रही हूँ। तो इस समय ना चार बज रहा है तो चाय भी बना के और उसके बाद फिर मैं गैस साफ़ कर दे रही थी। खैर गैस तो उतनी गंदी नहीं थी, बस थोड़ा बहुत गिरा था, जैसे मूंगफली वूंगफली जो सुबह फलहार बनाई थी तो उसके बाद एक बार गैस अच्छे से पोंछ दी थी तो थोड़ा बहुत यहाँ बच्चे थे ना तो थोड़ा बहुत गिरा कहीं चलो एक सूखे कपड़े से अच्छे से साफ़ कर देती हूँ। और उसके बाद मैं भिगो दे रही हूँ शाम के लिए साबूदाना। तो देखिए पिछली बार जब मैं साबूदाना बनाई थी तो कमेंट आया था कि दीदी आपका साबूदाना बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत खिला खिला बना था कि आप जब भी बनाना तो उसकी रेसिपी ज़रूर शेयर करना। तो मैं सोची चलो आज से अच्छा <laughs> मौका नहीं मिलेगा क्योंकि आज है नवरात्र, तो मैं कही चलो आज तो शाम को साबूदाना बनेगा ही। तो यहाँ पे बस मैं साबूदाना भिगो के रख दे रही थी। और देखिए मैं साबूदाना पहले ना दो तीन पानी में अच्छे से धुल ले रही थी, क्योंकि ना अगर इसे दो तीन पानी में अच्छे से धुल लेते तो ज़्यादा सही रहता। तो बस यहाँ पे देखिए मैं दो तीन पानी में धुल ली थी और अब इसे मैं भिगो दे रही। तो मैं देखिए कितना पानी डाल के हमेशा साबूदाना भिगोती हूँ, चाहे थोड़ा साबूदाना चाहे ज़्यादा साबूदाना है। तो ये देखिए मैं इतना मैं आप लोग को नज़दीक से दिखाती थी। ये देखिए बस इतना सा पानी में रखती हूँ, यानी उंगली जो होती है ना, अभी मैं आप ये देखो बस इतना पानी रखती हूँ। तो बस इसे अब मैं ढक के रख दूँगी और ये शाम तक ना एकदम खिला खिला साबूदाना और खूब अच्छे से फूल जाएगा। चलिए तब तक अब मैं घर कर लेती हूँ, जो शाम का काम होता है उसे सब कर लेती हूँ। तो बस अब यहाँ से चाय का बर्तन भी लेती आई थी और उसके बाद फिर देखिए मम्मी बैठ गई थी पूजा का बर्तन धुलने, क्योंकि पूजा का बर्तन तो वैसे मैं हमेशा ही शाम को धुलती हूँ, चाहे डेली वाली पूजा होती है चाहे नवरात्र में जो भी रहता है। तो वैसे क्या था थोड़ा बहुत बर्तन रहता था ना जैसे, तो शाम को जैसे प्रिंसी ना नया जो, जो साफ बर्तन रहता था उसमें पूजा कर देती थी और जो बासी रहता था बर्तन मतलब यानी जो सुबह का बर्तन होता था तो उसे उन उतार के डलिया में रख देती थी। तो सारा सुबह ना मम्मी एक साथ साफ करती थी। लेकिन अब क्या है ना बर्तन बहुत लग जाता है, आप लोग भी देखते हो कि पूजा करने में मुझे कितना बर्तन लग जाता है। तो मम्मी ना सब साफ कर ले रही थी और उसके बाद जब तक मैं यहाँ पे लगा ले रही थी झाड़ू, शाम की झाड़ू लगा ले रही थी, क्योंकि आज ये सब भी थी ना तो गाड़ी बाइक एक दो बार अंदर बाहर करने में ना बहुत, और एक तो ना ये आंगन में बाइक धुले थे ना तो बहुत ज़्यादा बालू जो बाइक पे थे ना बहुत ज़्यादा आंगन में पूरा बालू बालू हुआ था, पूरा पैर में लग रहा था। तो फिर मैं कही चलो झाड़ू भी इसी समय मार दें, तो थोड़ी देर के बाद मारती झाड़ू। तो बस यहाँ पे ना गिरा था थोड़ा सा मूंगफली का छिलका, और मूंगफली का छिलका अगर झाड़ू से करो ना तो फिर जगह जगह वो उड़ता है। तो मैं मेरी आदत है ना कि हमेशा उसे मैं उठा लेती थी, लेकिन ये सुबह भूल गई थी।
तो मैं कही चलो पहले उसे उठा के हाथ में ले लेती हूँ, क्योंकि झाड़ू से जितने उसे लगाते जाऊँगी तो उतने जगह जगह उड़ता है। एक मूँगफली का हुआ, प्याज का छिलका हुआ, लहसुन का छिलका हुआ, ये सब ना बहुत उड़ता है, चाहे पंखा चले और या ना चले। तो बस इसके बाद यहाँ पे देखिए मैं बर्तन धुल भिगो दे रही थी। सो जो दोपहर में सब लोग फलहार करे थे तो बस यहाँ पे मम्मी आ गई थी पूजा का बर्तन धुल के तो मम्मी घस दी थी। मैं कही चलो फिर से मैं धुल लेती हूँ बर्तन। और बस थोड़े दिन की बात और और है, बस मुश्किल से मेरे ख्याल से दस पाँच दिन की बात और है, उसके बाद शायद मैं बर्तन घसने लगूँगी। कोशिश तो बहुत करती हूँ लेकिन नहीं कर पाती हूँ, थोड़ा सा ज़ोर लग, अभी क्या है ना हाथ पे ज़्यादा ज़ोर नहीं दे पाती हूँ। और बर्तन घसने में आप लोग को पता है कि इसी हाथ में बर्तन रख के घसना पड़ता है तो इसलिए मैं अभी इतना ज़ोर नहीं दे पाती। बाकी तो और सारा काम कर लेती हूँ, कोशिश बस मेरी ये रहती है कि अब तो सब्जी उब्जी सब काट लेती हूँ, मम्मी से नहीं कटवाती, जो थोड़ी हार्ड सब्जी होती है जैसे कभी करेला वरेला होता है ना, काटने को सब काट लेती हूँ। और बस रह गया बर्तन भर, बर्तन भी देखिए बस दो चार दस दिन की बात और है, बस मेरा हाथ जैसे ही सही हो जाएगा फिर मम्मी को भी ये सब काम, क्योंकि मुझे खुद नहीं अच्छा <laughs> लगता है कि मम्मी बर्तन वर्तन धुले। तो बस चलिए यहाँ पे हो गया था सब। और उसके बाद फिर मैं करने लगी थी शाम की चोटी, क्योंकि बाल धुली थी, कल धुली थी, कल तो करी थी चोटी, लेकिन ना अब बहुत ढीली अपने हाथ से बनाती हूँ चोटी। ये देखिए अब अपने हाथ से तो चोटी बना, ढीली थोड़ी बनती है, थोड़ी जैसे आगे पीछे पूरा बाल हो जाता है, लेकिन कोई बात नहीं, अपने हाथ से जो चोटी बना के रहता है ना तो दूसरे के हाथ में उतना नहीं रहता। इतने दिन देखे होंगे आप लोग कि मेरा चेहरा एकदम <laughs> अलग था, क्योंकि कोई भी बाल बनाता था ना तो मांग मैं मतलब अपने हाथ से, और कोई जैसे मांग निकाल के बाल भी बनाता था तो मुझे बिल्कुल भी नहीं जमता था। लेकिन अब देखिए अपने हाथ से बनाने लगे तो थोड़ा अब राहत रहती। चोटी देखिए मेरी पलट गई है पीछे। तो बस चलिए अब चलूँगी मैं, शाम का भी अब दिया बत्ती करने का समय हो जा रहा है। तो बस पहले यहाँ पे चलो मैं आ, कर लूँगी और उसके बाद अभी तो खैर साढ़े चार बज रहा है, छः बजे से लगूँगी, क्योंकि ना सुबह में पाठ नहीं करी थी तो शाम को भी मुझे पाठ करना रहेगा। तो यहाँ पे देखिए थोड़ी सी क्लिप मेरी प्रिंसी ले ली थी, तो मैं कही चलो आप इसमें ऐड कर लेती। तो यहाँ पे मैं बैठ गई थी पाठ, थोड़ा सा बस दो तीन सेकेंड का प्रिंसी ली थी। तो फिर पाठ उठ करके सब मतलब पाठ करने में एक से डेढ़ घंटा लग जाता है, क्योंकि आज थोड़ा समय लगेगा पाठ करने में, क्योंकि आज पूरा शुरू से मतलब पूरा करना था। उसके बाद फिर तो मतलब एक एक दो दो अध्याय करूँगी ना तो फिर पूरा पाठ हो जाएगा। और एक मेरी प्यारी सी सिस्टर पूछी थी कि दीदी आप नौ दिन का व्रत हो, तो मैं नौ दिन का व्रत नहीं हूँ सिस्टर, मैं बस चढ़ती उतरती हूँ व्रत। हमारे यहाँ तो यही कहते हैं, आप लोग भी बताना कि आपके यहाँ क्या कहते हैं। तो बस यहाँ पे देखिए ना, और फिर शाम को क्या हुआ पता है, शिवांश कहा कि मैं ये, ये मम्मी और प्रिंसी तीन जन की फरमाइश थी कि साबूदाना का वड़ा खाने की, और शिवांश की फरमाइश थी कि वो साबूदाना खाने की, मतलब साबूदाना की खिचड़ी खाने की। तो फिर मैं एक मन किया कि ना, नहीं बनाओ, फिर सोची कि चलो बच्चे हैं वो सभी व्रत है तो मैं कही चलो मैं बना देती हूँ, क्योंकि इनका सबका अक्सर ना देखिए नवरात्र में ही बस मेरे यहाँ वड़ा बनता है ज़्यादा करके साबूदाने का, और उसके पहले तो अक्सर खिचड़ी बनती है। तो मुझे रेसिपी भी आप लोग के साथ शेयर करनी थी। और फिर शिवांश को, शिवांश क्या है ना कि वो जैसे ज़्यादा चिकना चीज़ या ऑयली चीज़ वो नहीं खाना पसंद करता है, क्योंकि साबूदाना का वड़ा में देखिए थोड़ा तेल तो लगता ही है, कितना भी अगर अच्छे से करो थोड़ा बहुत तेल लग ही जाता है। तो बस यहाँ पे देखिए मैं साबूदाना, आलू और थोड़ा सा ना मूंगफली दरदरी कूट ली थी, उसी में हरी मिर्च ढेर सारी डाल दी थी और धनिया पत्ती। तो बस यहाँ पे उसको मैश करके अच्छे से रख दी थी एक साइड। और उसके बाद देखिए कढ़ाई में तेल ले ली थी और उसमें फिर मैं आलू को अब फ्राई कर, और ये आलू को ना मैं जैसे तेज़ आंच पे दो मतलब ऐसा फ्राई करूँगी कि थोड़ा थोड़ा आलू ना लाल होने लगता है कढ़ाई में ही, तो उस तरह से फ्राई करती हूँ ताकि ऊपर नीचे आलू अच्छे से लाल हो जाते ना। तो उसके बाद मैं इसे ढक के दो से तीन मिनट के लिए पका लेती हूँ। जब आलू थोड़ी सी अधकची रह जाती है तब उसके बाद इसमें नमक, साबूदाना और ये जो मूंगफली का रखी हूँ कूट के ये डाल देती हूँ। तब तक यहाँ पे मैं वड़ा की भी तैयारी कर ले रही हूँ, एक तरफ शिवांश के लिए बना दे रही हूँ और एक तरफ वड़ा की भी तैयारी कर दे रही हूँ, क्योंकि मुझे पाठ करने में ना साढ़े सात बज गया था, तो फिर जल्दी जल्दी कर रही हूँ, क्योंकि इतना जल्दी पाठ करने बैठी थी ना फिर भी समय लग जाता है, उसके बाद फिर आरती करना सब करना समय लग जाता है। तो बस यहाँ पे देखिए एक तरफ मैं वड़ा बना ले रही हूँ और एक तरफ इसे जो आलू था उसे ढक दी हूँ और बहुत जल्दी मतलब हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए कान्हा जी के लिए सबसे पहले मैं वड़ा बना के दे दी थी प्रिंसी को, क्योंकि बच्चे हैं ना इनसे सबसे बर्दाश्त बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। <coughs> तो बस यहाँ पे देखिए वो ये हो गया था आलू और इसमें मैं नमक डाल दी थी और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और नमक डालने के बाद फिर जो मैं बताया ना कि मूँगफली का रखी हूँ वो डालूँगी। और ना थोड़ा सा आलू में रह गया था कसर, तो मैं कही चलो इसे दो मिनट के लिए ढक देती हूँ तो अच्छे से पक जाएगी, नहीं तो फिर क्या है ना कि साबूदाना डालने के बाद आलू जल्दी नहीं पकती हैं। तो बस यहाँ पे देखिए जो वड़ा बनाई थी ना थोड़ा सा आपस में चिपक रहे थे, तो मैं कही चलो इसे जो चम्मच होती है कांटे वाली तो उससे पलट देती हूँ तो उससे ज़्यादा सही पड़ता है मुझे। बस यहाँ पे देखिए जो मूंगफली का चूर रखी थी कूट के उसे डाल दी हूँ और एक साथ में देखिए साबूदाना खूब अच्छे से दम फूला था खिल के। ये बाद में ना जब शिवांश की फरमाइश है तो जल्दी जल्दी में थोड़ा सा साबूदाना भिगोई थी, लेकिन साबूदाना मैं हमेशा उसी तरह से भिगोती हूँ, लेकिन ये जल्दी जल्दी में भिगोई थी, लेकिन इसमें भी उतने ही पानी रखी थी और मुश्किल से एक से डेढ़ घंटा में काफ़ी अच्छे से फूल गया था साबूदाना। तो बस साबूदाना डाल के ढक दी थी और यहाँ पे देखिए वड़ा भी बन गया है। और एक तरफ ना प्रिंसी चटनी पीस दी है, तो मतलब टमाटर की चटनी पीस दी है। बस अब ये सभी इनको सबको भी चलूँगी मैं दे दूँगी। और यहाँ पे देखिए शिवांश भी आकर हमको जल्दी से दो, हमको भूख लगी। और देखिए जब साबूदाना की खिचड़ी बना दी तो वड़ा भी खा रहे हैं। और वैसे कहे कि मुझे मैं वड़ा बिल्कुल भी नहीं खाऊंगा, हमको खिचड़ी चाहिए। तो मैं कही चलो बना देती हूँ, बच्चे हैं। तो बस यहाँ पे देखिए शिवांश को दे दे रही हूँ निकाल के, और थोड़ा सा बचा है तो दे दूँगी प्रिंसी को।
तो ये लीजिए एकदम खिला खिला साबूदाना।
और देखिए जहाँ तक मुझे तो लगता है कि साबूदाना सभी की पसंद, और मेरे घर में तो सबसे ज़्यादा ना शिवांश प्रिंसी को बहुत ज़्यादा पसंद। साबूदाना खैर मुझे भी पसंद था, हम लोग भी ना बचपन में बहुत साबूदाना खाते थे। मम्मी लोग जब व्रत रहती थी ना तो इंतज़ार रहता था कि कब मम्मी लोग व्रत रहेंगे, कब साबूदाना मिलेगा। और ना पहले का साबूदाना पता है कैसा, पहले जब मम्मी लोग बनाती थी ना तो गट्ठर वाला साबूदाना बनता था, यानी कि उसमें आलू अलग होता था और साबूदाना एकदम गट्ठर गट्ठर जैसे बहुत टेस्टी आता था खाने में। लेकिन अब आज का साबूदाना एकदम खिला खिला एकदम बिखरा हुआ बनता है, लेकिन मुझे ना वो वाला ज़्यादा अच्छा लगता था। तो बस यहाँ पे देखिए सब हो गया, मैं बहुत ज़्यादा थक गई थी। तो ये देखिए वड़ा भी बन गया है और अभी इनको सबको दे दी हूँ, तो इतना बचा भी मैं नहीं खाई हूँ, मम्मी नहीं खाई है और प्रिंसी और ये खा चुके हैं। तो उसके बाद फिर देखिए मैं कल शाम को कोई भी वीडियो नहीं बनाई थी। उसके बाद मैं मिल रही हूँ आप लोग से आज सुबह, यानी कि आज है नवरात्र का दूसरा दिन और आज माँ देवी ब्रह्मचारिणी का दिन है। तो बस यहाँ पे पूजा तो सुबह ही मैं कर ली थी, मैं चार ही बजे उठ गई थी और चार बजे उठ के जो पूरा घर का काम होता है करने के बाद फिर मैं पूजा कर ली थी। और उसके बाद फिर देखिए मम्मी अपनी तैयारी कर रही थी चौरा माई जाने की, क्योंकि नवरात्र भर क्या होता है ना कि सभी जाते हैं चौरा माई। मैं भी सोची थी कि इस बार जाने के, लेकिन अब इस बार नहीं जाऊँगी, अगली बार से जाऊँगी। हो सकेगा तो अगली बार से मैं भी शायद नौ दिन का व्रत रखूँ, तो बस अगली बार से जाऊँगी। तो मम्मी कहेंगे चलो मैं जा रही हूँ, मैं तो सबके लिए पूजा कर रही हूँ, तो बस इसीलिए मैं भी नहीं गई। तो मम्मी बाकी अपना सारा तैयारी कर रही जो भी उन्हें ले जाना रहता है चौरा माई पे, क्योंकि तीन चार आप लोग से बताई हूँ कई बार कि तीन चार मंदिर पर जाती तो मम्मी सब जगह जाती है और फिर पुराने घर में भी जाती हैं, वहाँ पे भी पूजा करती हैं। और वहाँ पे बाहर भी ना शीतला माँ का पेड़ है तो वहाँ पे भी पूजा करती हैं, यानी कि नीम का पेड़। तो बस यहाँ पे मैं भी चाय भी बना के आ गई थी और <laughs> मैं बहुत ज़्यादा थक गई थी, क्योंकि कल रात से ना पता नहीं क्यों ना मैं पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द था। तो कल मैं जब वड़ा वड़ा बना ली थी ना तो उसके बाद मैं कोई भी वीडियो नहीं बनाई थी। तो मैं सोची चलो आज सुबह की थोड़ी बहुत क्लिप ले ली थी, कम से कम एक वीडियो तो तैयार हो जाएगा। तो बस यहाँ पे मैं भी पीने लगी थी चाय, मम्मी को भी दे दी थी चाय। और अब मेरे मतलब ऐसी बस निहार रही थी देवी माँ को कि सच में ना, सच पूछो तो यहाँ से उठने का मन ही नहीं करता। मम्मी भी कहती हैं कि मंदिर चली जाती हूँ तो आने का मन नहीं करता है। और वही हाल मेरा है कि मैं भी जब यहाँ पे पूजा करने लगती हूँ ना तो ये होता है कि अब यहाँ से उठो ही नहीं। और प्रिंसी भी ना अपना स्कूल चली गई थी सुबह, मम्मी उसकी चोटी वोटी कर दी थी क्योंकि मैं बैठ गई थी पूजा पे। और जिस समय प्रिंसी स्कूल जा रही थी तो उस समय मैं पाठ कर रही थी। तो प्रिंसी अपना स्कूल, प्रिंसी ना क्या था कि कल शाम को थोड़ा सा साबूदाना जो आप लोग देखे थे कढ़ाई में वो बच गया था और दो से तीन वड़ा बच गया था, तो प्रिंसी अपना वही खा पी के चली गई थी। और उसके बाद देखिए यहाँ पे मैं थोड़ा बहुत ले आई थी सामान परसों, यानी जिस दिन नवरात्र के एक दिन पहले, हाँ हाँ एक दिन पहले जिस दिन सब नवरात्र का सामान ले आए थे ना उस दिन थोड़ा बहुत जैसे थोड़ा बहुत सामान आ गया था जो ज़रूरी ज़रूरी सामान होता तो बस आ गया था। तो यहाँ पे मैं कही चलो इसे मैं डब्बा में भर के रख देती हूँ, नहीं तो क्या है ना कि इस समय चींटी बहुत होती है और चीनी है तो अक्सर चींटी लगी जाती हैं।
तो मैं सोची चलो अभी खा लूँ क्योंकि अभी लाइट भी नहीं है, अब लाइट आएगी दस बजे तब मैं खा, मेरा खाना पीना कपड़ा उपड़ा सब फिर काम शुरू हो जाएगा दस बजे से, फिर खाना बनाऊँगी, कपड़ा उपड़ा साफ़ करूँगी। तो मैं सोची तब तक यही काम कर लेती हूँ। और उसके बाद फिर ये सब करने के बाद ना इसको सारा रख दूँगी। और कल के वीडियो में एक दो प्यारा सा कमेंट आया था कि दीदी आप खड़ी होके पानी मत पिया करो, तो ये कमेंट ना मुझे पहले भी कभी एक दो बार आ चुका है। और सच सही बात है, खड़े होके पानी तो नहीं पीना चाहिए क्योंकि खड़े होके पानी पीने से घुटनों में भी काफ़ी दर्द रहता है। और तो बाकी इसका मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ ये पता है कि खड़े होके पानी पीने से ना घुटनों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है। तो चलिए अब आगे से मैं कोशिश करूँगी कि मैं खड़े होके पानी ना पीऊँ। और बस यहाँ पे देखिए चीनी तो भर दी थी। अब इतना चीनी ना मेरे लिए कम से कम मतलब <laughs> मेरे यहाँ ना चीनी की खपत बहुत कम है। और हाँ लेकिन इस बीच क्या है ना, इस बीच से थोड़ा हलवा लुआ ना जब से शिवांश की छुट्टी तो, तो हलवा लुआ बनने लगा, तो जिस वजह से ज़्यादा चीनी लगती है। नहीं तो दो किलो चीनी ना आराम से मेरे यहाँ बीस पच्चीस दिन चलती थी, क्योंकि बस चाय में और मम्मी रहते हैं, दो कप चाय बनाती, बाकी तो और मेरे यहाँ मीठा कोई खाने वाले हैं नहीं, तो इसलिए चीनी की खपत कम है। और उसके बाद बस यहाँ पे तेल उल सब अच्छे से भर के, और ये अभी जो तेल का रैपर है ना, तो इसे कढ़ाई या कटोरी में पलट के रख दूँगी, जो जो भी इसमें एक्स्ट्रा तेल होता है तो सारा निकल जाता है। और ये थोड़ा सा है सिंघाड़ा का आटा, तो इसे पॉलीथीन में करके रख दे रही हूँ, फिर अगली बार मुझे काम आ जाएगा। तो उसके बाद बस यहाँ पे देखिए सारा डब्बा उब्बा लगा दी थी। अभी मम्मी तो नहीं आई, मम्मी को आते आते ग्यारह बज जाएगा। और फिर यहाँ पे रैंक में ना मैं सारा डब्बा लगा दे रही हूँ। और चलिए दोस्तों अब आज का वीडियो भी ना बस यहीं पे एंड करूँगी। अगर आज का वीडियो मेरा थोड़ा सा भी अच्छा लगेगा तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना, साथ ही प्यारा सा कमेंट ज़रूर करना कि आप लोग को मेरा वीडियो कैसा लगता है, क्योंकि सच पूछना मुझे आप लोग के कमेंट का बहुत बेसब्री से इंतज़ार रहता है। और जब भी खाली मिलती है तो मैं आप लोग के कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करती हूँ। तो बाय बाय दोस्तों, गुड नाइट।